इतना बड़ा होटल हाँ बेटे, मैंने आप से वादा किया था न क्लास में टूप आओगी तो बड़े होटल में खाना के लाओंगा ये शहर का सबसे बड़ा होटल है खाना खाना है पापा इतने बड़े होटल में तो लोग हमारा मजाक उड़ाएंगे न क्यों बेटा हम प्री में थोड़ी खाएंगे पैसे दे के खाएंगे कोई मजाक नहीं उड़ाएगा चलो क्यों थाएंगे क्योंस-बड़े लोगे क्योंस-पास ये शाएंगे क्योंस-पास ये खाएंगे ये खाएंगे लो सर जी कहिए क्या लेंगे मेरी बेटी को आपके होटल का सबसे अच्छा खाना प्रोस दीजिए अच्छा और आप क्या लेंगे सर मैं सिर्फ पानी लोगा वो भी बिना पैसे वाला क्यों सर आप कुछ नहीं खाएंगे नहीं मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं खुछ खाऊँ मैंने अपनी वेटी से वादा किया था कि वो जिस दिन क्लास में टॉप करेगी उस दिन उसे शहर के सबसे बड़े होटल में खाना खिलाऊँगा और आज इसने अपना वादा पूरा किया मैंने फिफ्ट में टॉप किया है सर जी वो एक गरीब बाप और बेटी आये है तो? सर वो बाप अपनी बेटी को फर्स्ट आने पे खाना खिलाना चाहता है अच्छा पर उसके पास इतना पैसा नहीं है कि वो खुद भी खा पाए तो? सर मैं उन दोनों को खाना खिलाना चाहता हूं और उनका पैसा आप मेरी सैलरी में से काट लीजीगा नहीं नहीं क्यों सर? पैसा मैं दूँ या वो दे? एक ही बात है अरे सुनील बात पैसे के नहीं है तो सर और क्या बात है? दरसल मैं चाहता हूँ कि उनकी खुशी को हम सेलिब्रेट करे पूरे होटल को पार्टी देंगे बिट्यारे आखिर ही मत दिखाईए टेबल से जाओ और उनको वहाँ बेटाओ वाँ, धन्यवाद सर हाँ, सुनिये आज सभी को हमारे सर्जी की तरफ से इस बच्ची के फर्स्ट आने के मौके पे पार्टी है आईए सर, आपके लिए ये टेबल लगिए आपको और पूरे होटेल के कस्टमर्स को हमारे तरफ से पार्टी है बच्ची ने ठोप जो किया है अरे वा, चलो बैठी अरे बच्ची लो बेटा आपके लिए और आपके दोस्तों के लिए ठैंक यू कलेक्टर मैम आई है नमस्ति मैम होटेल अच्छा है न मैम कलेक्टर मैम आई है और आपके MD साब से मिलना चाहते हैं हलो सर कलेक्टर मैम आई है आप से मिलना चाहते हैं अच्छा कलेक्टर मैम आई है अंदर बेज दो आप लोग यहां खड़े हो जाओ सारे नमस्ते आपने पैचाना मुझे पैचाना है क्यों नहीं? आप मारे जीले की कलेक्टर हैं नहीं, ऐसे नहीं आपको याद है पंद्रा साल पहले एक बच्ची आये थी आपके होटेल पे और उस बच्ची के टोप आने पे उसके पिताजी उसे खाना खिलाना चाहते थे लेकिन उनके पास पैसे नहीं थे तब आपने उनकी खुशी को शेलिब्रेट किया था और पूरे होटेल को पार्टी दी थी हाँ ऐसा कुछ हुआ था मैं वही बच्ची हूँ अरे वाँ वीटिया बहुत कुप तुमने तो कमाल कर दिया अरे वाँ कमाल मैंने नहीं कमाल तो आपने कर दिया उस दिन आपने इंसानियत दिखाई और मेरा होसला बढ़ाया आपने किसी गरीब का मजाक नहीं उड़ाया उस दिन के बाद मुझे सफलता का ऐसा चसका लगा मैंने उसी दिन ठान लिया था कि मैं कुछ बन के दिखाऊंगी ये तो बड़ी अच्छी बात है और ये आपकी अच्छाई का नतीजा है इसी लिए किसी गरीब का मजाक न उड़ाएं और उसका होसला बढ़ाएं धन्यवाद